Hello friends, welcome back my channel. कैसे हैं आप सब, मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और बहुत दिनों के बाद मैं आज वीडियो बना रही हूँ। हम लोग 10-12 दिन गांव चले गए थे। दिवाली हमने गांव में ही मनाई और गांव से आने के बाद आज मैं आप लोगों के साथ मिल रही हूँ। और वो भी मेरी तबीयत ऐसी हो चुकी है कि गांव में है ना ठंड बहुत ज़्यादा थी और जब ट्रैवलिंग करके हम यहाँ आए तो मेरी तबीयत और ख़राब हो गई और मुझे सर्दी हो गई है, सर दर्द हो रहा है। आज बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है मुझे। लेकिन क्या है ना, सर्दी जब भी होती है तो सर बहुत भारी हो जाता है और एक चीज़ में आपका मन नहीं लगा रहता है। तो मैंने वीडियो बनाना सोचा कि बना लेती हूँ, शायद किसी और चीज़ में मन लगाने से थोड़ा सा अच्छा लगेगा, थोड़ा मन हल्का हो जाएगा। तो आप लोग कैसे हो, कैसी मनाई आप लोगों ने दिवाली, मुझे ज़रूर से बताइएगा। और हमारी दिवाली बहुत अच्छी गई, लेकिन ठंडी बढ़ रही है ना, तो उस वजह से है ना थोड़ी सी तबीयत सभी की, मेरी नहीं बच्चों की, इनकी, मेरी, हम सबकी तबीयत ख़राब हो गई। ट्रैवलिंग जो हमारा गांव बहुत दूर है तो ट्रैवलिंग में है ना ज़्यादा थकावट सी हो गई और इस वजह से ऐसी हालत। और यहाँ घर पे आने के बाद 10-12 दिन जब भी घर बंद रहता है तो घर पूरा, ये घर की हालत पूछिए मत, इतनी ख़राब हो गई थी। साफ़ सफाई और जो धूल मिट्टी उड़ती है ना उसमें भी सर्दी हो जाती है, तो इस वजह से ना सभी की तबीयत ख़राब हो गई। तो अभी लेटी थी, कल से ही मतलब आराम पे ही थे, लेकिन फिर भी क्या है ना, आराम मतलब हमें उतना तो आराम नहीं मिलता है, लेकिन फिर भी खाना पीना बनाना, मैं ज़्यादा उतना काम कर ही नहीं रही। आज तो मैंने कपड़े भी नहीं धोए क्योंकि बिल्कुल भी मन नहीं है और मशीन में भी नहीं डाल सकती हूँ क्योंकि दिवाली के सभी के नए कपड़े हैं। तो मैंने थोड़े थोड़े करके अभी निकाले, कल थोड़े धोए थे, थोड़े आज धो रही हूँ। तो मशीन में डालूँगी तो इसका कलर इसको और इसका कलर इसको लग जाएगा और दो चार कपड़े रहने दूँ वापस फिर तो नहीं हो रहा था। तो सोचा चलिए थोड़ी देर के बाद जब थोड़ा ठीक लगेगा तभी कपड़े फिर धो दूँगी। और धीरे धीरे काम चालू किया है। बड़ा बड़ा सा जो साफ़ सफाई जो जाले लग गए थे, क्योंकि दस दिन घर बंद रहता है तो जाले लगते ही है और धूल मिट्टी पता नहीं कहाँ से आ जाती है घर में। सब बंद करके गए थे फिर भी पूरा घर बहुत गंदा हो गया था, तो वो भी साफ़ किया है।
और यहाँ पर मेरे सामने ढेर रखा है सामान का, अभी उसे भी मुझे खोलना है। इनको दिवाली में गिफ्ट मिली थी, वो भी मुझे खोल के देखनी है, आपको भी बतानी है। बहुत सारा काम अभी रखा है, लेकिन तबीयत ठीक नहीं है ना, इस वजह से सारा काम मैंने छोड़ दिया है ऐसे ही। और आपके यहाँ ठंड कैसी है ज़रूर से बताइएगा। हमारे यहाँ तो गांव में बहुत ज़्यादा ठंड है, और जहाँ पर मैं रहती हूँ वहाँ पर उतनी ठंड नहीं है, लेकिन गांव जाते हैं तो क्या है ना, सबसे मिलते हैं, यहाँ जाते हैं उससे मिलना है, यहाँ घूमना है, तो उसमें थक गए। वो खुशी खुशी में समझ में नहीं आया, घूमते गए घूमते गए और उसके बाद आज देखिए उठने की भी हालत नहीं है, ऐसा हो गया है। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ जो सामान यहाँ पर रखा है, वो नज़ारा पूरा <laughs> जो मुझे अभी समेटना है, उसे ठीक करना है, लेकिन और कुछ दिन जाएंगे, अगर अच्छा हो गया तो फटाफट से हो जाएगा, नहीं हुआ तो फिर वो वैसे ही रह जाएगा। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ क्या हालत हो गई है पूरे घर की। जो जैसा छोड़ के गई थी ना वैसा कुछ है ही नहीं, सब फिर से ठीक करना होगा। दिवाली की सारी साफ़ सफाई दिवाली से पहले मैं करके गई थी, तो वो सारी साफ़ सफाई मेरी ऐसी ही मेहनत मेरी पूरी पानी में चली गई। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर हस्बैंड को जो गिफ्ट मिली थी ना दिवाली की, वो मैंने अभी तक बैग खोली नहीं है, वो ऐसी ही रखी है। और ये जो हम गाँव लेके गए थे ना जो बैग, वो है, ये बच्चों के स्वेटर है, जैकेट यहाँ पर भी है, देखिए यहाँ इसके नीचे भी है, वहाँ पर भी है। ये पूरा जो है ना बेड के बाजू में जो एरिया, वो पूरा मैंने सामान से भर दिया है। अभी जो सामान दिखा है ना उन सबको मुझे खोलना है, सारे कपड़े फिर से धोने हैं, क्योंकि गांव में हमारे यहाँ है ना पानी अच्छा नहीं आता है, वो क्षार वाला जो पानी कहते हैं ना वैसा आता है, तो कपड़ों में से ना ठीक से मतलब धोते हैं वहाँ पर, लेकिन अच्छे से नहीं होते हैं, तो मुझे फिर से एक बार धोने होंगे। और जब भी ट्रैवलिंग करके आते हैं तो सामान में भी बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी भर जाती है, इसीलिए धोने फिर से सारे कपड़े मुझे धोने होंगे। जितने लेके गई थी ना वो सारे धोने, कुछ कपड़े बाहर भी देने हैं। और उसके बाद फिर इस्त्री, मानो ऐसा लग रहा है मुझे कि भूचाल आ गया है कपड़ों का और काम का, समझ में नहीं आ रहा है कहाँ से शुरू करूँ। और ऊपर से ये सर्दी, सर्दी में ना इतना सर दर्द हो रहा है। मैं अभी ये ये लगा के सोई थी ताकि थोड़ा सा अच्छा लगे और दिमाग थोड़ा ठंडा हो जाए। और बच्चे अभी टीवी देख रहे हैं, मेरा उसमें भी मन नहीं लग रहा था तो मैं खड़ी होके आ गई इस वाले रूम में और सोचा थोड़ी देर आराम करती हूँ, लेकिन नींद भी नहीं आ रही थी क्योंकि बिना वो वक्त लिए नींद भी नहीं आती है। तो इसीलिए आप लोगों के साथ बात करना शुरू किया मैंने। सोचा छोटा सा वीडियो बना लेती हूँ ताकि थोड़ा सा दिमाग भी, दिमाग में मतलब किसी और दिशा में वो चला जाए। मुझे सर्दी है सर्दी है ये ना सोचना पड़े। सुबह से यही सोच सोच के ना और ज़्यादा सर्दी बढ़ गई। हवा आज बहुत अच्छी चल रही थी, लेकिन हवा खा नहीं पा रही थी, ऐसा हो गया। खिड़की खोलती थी कि नाक बंद हो रहे थे, सब बंद करके बैठी हूँ ऐसे ही। ठंड भी लग रही है मुझे, बहुत ज़्यादा थकने का हो गया है। चलिए थोड़ी देर के बाद मिलती हूँ आपसे।
ये वाली क्लिप मैंने पाँच दिन के बाद बनाई है क्योंकि गांव से आने के बाद मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी और आज जाके थोड़ा बहुत मुझे अच्छा लग रहा है। तो मैंने अपने लिए मुरमुरे बना दिए थे नमकीन वाले और टमाटर साथ में काट लिया था। और बच्चों के लिए ये जो दाल ढोकली होती है ना, उसमें ही मैंने चावल मिक्स करके गर्म कर दिया था, जो मैंने बना के फ्रिज में रखा था कल का ही। मेरी हालत उतनी भी अच्छी नहीं थी कि मैं और खाना अच्छे से बना पाऊँ। और ये जो बची हुई रोटियाँ थी ना, उसे मैंने मसाले वाली बना दी थी ताकि बच्चे पेट भर के खा पाए और वो भी बाहर से लाने से अच्छा है कि घर का कुछ खा ले, नहीं तो तबीयत और ख़राब हो जाएगी उनकी भी मेरे साथ साथ। बच्चे तो थोड़े बहुत ठीक है, लेकिन मेरी तबीयत काफ़ी हद तक मतलब ख़राब हो गई थी। तो ये देखिए किचन का क्या हाल है, कुछ ना बना पा रही हूँ ना कुछ खा पा रही हूँ खुद से ही। बस वीडियो तो मैंने शुरू कर दिया था, लेकिन कितने दिनों के बाद आज ये वीडियो को अभी मैं पूरा करने की कोशिश कर रही थी। सोचा आप लोगों के साथ थोड़ी बहुत बात कर लूँगी तो अच्छा लगेगा। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ उसे लाइक और शेयर कीजिएगा। Bye bye.